नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Neeraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। मित्रों, तैयारी आप लोग TGT PGT आर्ट की कर रहे हैं, तो आप टीजीटी आर्ट की तैयारी में व्यस्त हैं, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ। 148 पदों पे भर्ती भी है और 148 पदों में अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो फिर थोड़ा मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। भाग्य के दरवाजे पर सर पीटने से बेहतर है मित्रों, कर्मों का तूफान पैदा करो, सारे दरवाजे अपने आप खुल जाएंगे। जब आपका कर्म साथ देगा ना तो सारे दरवाजे अपने आप खुलेंगे। सिलेक्शन क्या चीज़ है, सब जगह आपका कब्जा होगा। ठीक, तो समझने वाली बात थी, थोड़ा समझिएगा। और आज की इस क्लास में हम लोग भारत के कुछ महत्वपूर्ण कला शिक्षण संस्थानों को देखेंगे, जिसमें आपके बीएचयू वाले भी आ जाएंगे, मुंबई वाले भी आ जाएंगे, चेन्नई वाले भी आ जाएंगे, लखनऊ वाले भी आ जाएंगे, जयपुर वाले भी आ जाएंगे और बंगाल वाले भी आ जाएंगे। तो सब कुछ देखना है मित्रों, स्टेप बाय स्टेप समझते हुए चलना है। जो क्वेश्चंस बनते हैं उन पर खास फोकस किया जाएगा, तो उसे थोड़ा नोट डाउन करने का प्रयास करिएगा। केवल क्लास देखने से फ़ायदा नहीं है, उनका एक शॉर्ट नोट्स बनाते हुए चलना है जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके मित्रों, तो उसे पकड़ने का प्रयास करिएगा। जैसे पहला कॉलेज का आपका नाम दिया गया मित्रों, government college of arts and craft Madras Chennai वाला। इसमें पूछा जा रहा है इसकी स्थापना कब हुई, तो मित्रों स्थापना इसकी 1850 में होती है। संस्थापक कौन होते हैं? डॉक्टर अलेक्जेंडर हंटर साहब। डॉक्टर अलेक्जेंडर हंटर साहब इसके संस्थापक होते हैं। कॉलेज का मेन गेट ये देख लो, ये आपका जो है प्रांगण वाला एरिया है, पूरा आपका कॉलेज है, government college of arts and crafts Madras Chennai. और आगे बढ़े मित्रों तो इसके नाम आते हैं, जैसे कॉलेज का उपनाम क्या है, तो कॉलेज का जो उपनाम है मित्रों वो Madras school of arts Madras है। और अंग्रेजों द्वारा परिवर्तित नाम क्या किया गया था, तो अंग्रेज जब अठारह सौ बावन के आसपास आते हैं तो इसका परिवर्तित नाम कर देते हैं, वो नाम होता है government school of industrial art. तो शब्द समझिएगा, चाहे government school of industrial art पूछे, चाहे आपसे वो गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स पूछे, चाहे आपसे एक पूछे government college of arts and craft Madras, तभी बात वही है मित्रों जो आपके चेन्नई मद्रास में है। ठीक है, अब ये इंडस्ट्रियल आर्ट नाम कम होता है, दो साल बाद होता है, यानी अठारह सौ बावन में होता है। और आगे बढ़ेंगे मित्रों तो पहले प्रधानाचार्य की बात आएगी, क्योंकि कॉलेज है तो पहले प्रधानाचार्य साहब भी आएंगे। तो प्रथम प्रधानाचार्य जो बनते हैं वो अर्नेस्ट वेनफील्ड हैबेल बनते हैं, ई वी हैबेल बनते हैं। और जो है ये अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ बानवे तक अपना कार्यकाल यहाँ देते हैं। फिर ये आगे चल के वहाँ कलकत्ता जाएंगे। ठीक है, तो अर्नेस्ट वेनफील्ड हैबेल इसके प्रथम प्रधानाचार्य रहे। और प्रथम भारतीय प्रधानाचार्य ये खूब आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, इस पर स्टार लगाइएगा। तो ये डीपी राय चौधरी साहब हैं। कब आते हैं? 1929 में आते हैं, यानी उन्नीस सौ उनतीस में पहले भारतीय प्रधानाचार्य होने का गौरव प्रख्यात मूर्तिकार डीपी राय चौधरी को मिलता है।
द्वितीय भारतीय प्राचार्य कौन बनते हैं मित्रों? तो केशियस पणिक्कर साहब बनते हैं। पणिक्कर साहब कब आते हैं? तो केशियस पणिक्कर साहब सेकंड वाले प्रोफेसर नहीं, सेकंड वाले प्रिंसिपल बनते हैं इस कॉलेज के, और वो बनते हैं उन्नीस सौ सत्तावन में, वन नाइन फाइव सेवन में बनते हैं। और आगे बढ़ा जाए मित्रों, आगे कहा जाता है उन्नीस सौ इकसठ में परिवर्तित नाम होता है, government college of arts and craft इसका नाम हो जाता है। तो कब होता है? उन्नीस सौ इकसठ में होता है। मद्रास में म्यूजियम ऑफ कंटेम्प्रेरी आर्ट की स्थापना कब होती है? तो मद्रास में जो म्यूजियम ऑफ कंटेम्प्रेरी आर्ट जो स्थापित किया जाता है वो तीन साल पहले, यानी 2000 से तीन साल पहले स्थापित होता है, यानी उन्नीस सौ सत्तानवे में आयोजित होता है। तो इसका जो म्यूजियम ऑफ कंटेम्प्रेरी आपका जो आर्ट का स्थापना होता है मित्रों, इसमें एक नया केंद्र जुड़ता है, वो अब कब जुड़ता है? उन्नीस सौ सत्तानवे में जुड़ता है। तो इस कॉलेज से सबसे पहले तो यही पूछा जाएगा, क्योंकि सबसे पुराना कॉलेज है मद्रास वाला, ये 1850 में स्थापित हो जाता है और संस्थापक अलेक्जेंडर हंटर होते हैं। और कई बार ये पूछा गया अर्नेस्ट बेनफील्ड हैवेल और कई बार डीपी राय चौधरी पूछे गए हैं। केशियस पणिक्कर के बारे में भी पूछ सकता है, थोड़ा सा एडवांस पूछेगा तो, तो इन्हें भी याद रखिएगा। बात सारी आपके दिमाग में बैठनी चाहिए। आगे नाम आएगा government college of arts and craft Kolkata. मित्रों इसकी स्थापना कब हुई? आपका चौदह साल बाद स्थापित होता है। वो कब हुआ था? 1850 में हुआ था। मद्रास वाला 1850 में हुआ था, कलकत्ता वाला अठारह में हुआ। ये सन खूब पूछा जाता है। तो उपनाम इसका क्या होता है? इंडस्ट्रियल आर्ट सोसाइटी होता है। उन्नीस सौ चौवन में ऐसा स्थान जो है उपनाम आता है। अठारह में परिवर्तित नाम होता है और government college of arts and craft हो जाता है। इसका नाम government college of arts and craft Kolkata रखा जाता है। संस्थापक और संचालक की अगर बात करते हैं मित्रों, तो संस्थापक इसके कौन है और संचालक कौन है? तो लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक। नाम याद रखिएगा मित्रों, लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक के द्वारा government college of arts and craft Kolkata की स्थापना अठारह में की गई थी। इसके उप प्राचार्य कौन होते हैं? अवनींद्रनाथ ठाकुर होते हैं। इसके प्राचार्य कौन? तो पर्सी ब्राउन है। अवनींद्रनाथ ठाकुर के शिष्यों की बात होती है तो खूब पूछा जाता है। पहले आप ये कॉलेज का गेट लिख दीजिए। ये आपका कॉलेज का गेट है, government college of arts and craft. आप देख रहे हैं अठारह सौ उनहत्तर का डेट लिखा हुआ है, यानी अठारह सौ उनहत्तर की डेट लिखी हुई है और सब डिटेल्स में लिखा हुआ है। ठीक है। अब अवनी बाबू के शिष्यों की बात होती है मित्रों, आप जानते हैं अवनींद्रनाथ ठाकुर भारत के वास पद्धति के जन्मदाता माने जाते हैं। तो इनके बहुत सारे शिष्य हैं। इसमें से सुरेंद्रनाथ गांगुली का नाम आप याद रखिएगा, असित कुमार हालदार का नाम याद रखिएगा, क्षितींद्रनाथ मजूमदार का नाम याद रखिएगा, के वेंकटप्पा का नाम याद रखिएगा। इसके साथ शैलेंद्रनाथ डे का भी नाम इन्हीं के साथ जुड़ता है, तो शैलेंद्रनाथ डे भी अवनी बाबू के शिष्य हैं। समरेंद्रनाथ गुप्त भी इन्हीं के शिष्य आते हैं। शारदा चरण वकील भी किसके शिष्य हैं? तो वो अवनी बाबू के शिष्य हैं।
और नागहफ्ट की बात होती है, ये भी किसके शिष्य हैं? तो नागहफ्ट महोदय भी अवनी बाबू के शिष्य हैं। इसके साथ नंदलाल बोस, जिन्हें प्यार से लोग मास्टर मोशाय कहते हैं, तो ये भी किसके शिष्य हैं मित्रों? तो ये भी आपके अवनी बाबू के शिष्य हैं। और सुधीर रंजन खास्तगीर की बात होती है, ये भी इनके कलागुरु भी अवनी बाबू ही हैं। इसके साथ एक नाम और जुड़ता है मनीषी डे का। तो ये मनीषी डे भी किसके शिष्य हैं मित्रों? तो आप देखिएगा तो आपको देखने मिल जाएगा, अवनी बाबू के प्रमुख शिष्यों में नाम है इनका। तो ये सारी जो शब्द जुड़े थे ये कलकत्ता वाले कॉलेज से जुड़े थे, ठीक है, government college of arts Kolkata, जिसे इंडस्ट्रियल आर्ट सोसाइटी भी कहा जाता था और जिसके संस्थापक लॉर्ड नाथ बुक थे। ये सारी बातें समझिए आपने। अब आगे चले मित्रों और अगला नाम आएगा J J school of arts Mumbai का। बहुत ज़्यादा कलाकार यहाँ से पढ़े हुए हैं मित्रों J J school of arts Kolkata से। कोलकाता वाला नहीं, मुंबई वाला ज़्यादा पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो J J school of arts Mumbai में बहुत सारे कलाकार पढ़े हैं मित्रों, और आप देखेंगे तो ये 28 साल बाद स्थापित होता है। सबसे पहले कौन आता है? गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ मद्रास आता है, वो 1850 में ही स्टैब्लिश हो जाता है और ये 1878 में आता है। प्राचीन नाम इसका क्या होता है मित्रों? वो होता है Elphinstone institute of art and industries. ये कॉलेज का गेट है, आप देख लीजिए अच्छे से। तो पुराना नाम इसका क्या होता है मित्रों? पुराना नाम होता है Elphinstone institute of art and industries. इसकी स्थापना कब होती है? अठारह सौ सत्तावन, जब क्रांति हो रही थी भारत में उस टाइम जो है इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? Sir J J school of arts Mumbai की। विकास में योगदान किसका रहा मित्रों? तो जार ग्रिफिथ्स का रहा है। तो जार ग्रिफिथ्स महोदया खूब ज़्यादा प्रयोग किए, उसके साथ पेस्टोनजी बेमोनजी या बोमानजी, तो प्रेस्टोनजी बेमोनजी और उसके साथ ग्रिफिथ्स महोदय का खूब ज़्यादा सहयोग रहा है, तब जाके J J school of arts अठारह सौ सत्तावन के आसपास संस्थापित हो पाता है, जो आपका Elphinstone institute of art and industries की बात होती है। वैसे तो अठारह सौ अठहत्तर में स्थापित हो जाता है, आप जानते हैं। प्रथम प्राचार्य कौन बनते हैं मित्रों? तो पहले प्राचार्य की जब बात आती है तो लाल बुरुड म्यूवलिंग, लॉर्ड बुल म्यूलिंग जो है वो पहले प्राचार्य बनते हैं, और दूसरे लेवल पे जो प्रिंसिपल बनाए जाते हैं वो शिलिल बर्न बनाए जाते हैं। कौन बनाए जाते हैं? शिलिल बर्न बनाए जाते हैं। तीसरे प्राचार्य कौन आते हैं? ग्लेज स्टोन सोलोमान आते हैं। ये उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ छत्तीस तक जो है प्राचार्य रहे हैं। किसके? आपके जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स के। चौथे नंबर पर प्रिंसिपल कौन बनाए जाते हैं मित्रों? तो चौथे प्राचार्य जो आते हैं आपके, उनका नाम होता है चार्ल्स जेराल्ड। ये उन्नीस सौ छत्तीस में रहते हैं। और आज़ादी के बाद प्रथम प्राचार्य, ये नाम इंपॉर्टेंट है, इस पर डबल स्टार लगा के लिख लीजिएगा, वासुदेव आदूरकर। वासुदेव आदूरकर आज़ादी के बाद J J school of arts Mumbai के प्राचार्य रहे हैं, याद रखिएगा।
तो संस्थापन की बात आ गई, आपने ये देखा किसका योगदान रहा, तो ग्रिफिथ्स और प्रेस्टोन बोमान जी का ज़्यादा योगदान रहा है इस स्कूल की स्थापना में। तो ये बात जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स की हो गई। अब आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए तो राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की बात करेंगे। राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स कहाँ पे है मित्रों? जयपुर में है। राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर है। स्थापना कब होती है ऐसे स्कूल कॉलेज की? तो ऐसा स्कूल जो अस्तित्व में आता है ये अठारह सौ सत्तावन में आता है। कब आता है? अठारह सौ सत्तावन में। पुराना नाम इसका क्या होता है? मदरसा ए हुनरी। क्या होता है? मदरसा ए हुनरी उर्फ कला विश्वविद्यालय सिटी पैलेस बदल महल। मित्रों ये मदरसा ए हुनरी के नाम से भी जाना जाता रहा आपका राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स। आगे बढ़े वर्तमान नाम देखें तो सबसे पहले ये बिल्डिंग देख लो। ये आपका बिल्डिंग है मित्रों राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स जयपुर वाला। वर्तमान नाम अगर आप देखेंगे तो ये वर्तमान नाम जयपुर स्कूल ऑफ आर्ट्स या फिर Maharaja school of arts and crafts है, जयपुर में आपके स्थित है। प्रथम प्राचार्य की बात होती है डॉक्टर सी एस वैलेंटाइन का नाम आता है। राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के लिए वैलेंटाइन का नाम आएगा। सी एस वैलेंटाइन इसके प्रथम प्राचार्य बनते हैं। अन्य प्राचार्य की अगर बात करते हैं तो बहुत सारे प्राचार्य बनेंगे, जैसे असित कुमार हालदार का नाम आता है, उन्नीस सौ चौबीस में बनते हैं। शैलेंद्र डे का नाम आएगा, हिरणमय राय चौधरी का नाम आएगा, कुशल कुमार का नाम आएगा। आप जानते हैं विनोद बिहारी मुखर्जी का भी नाम आता है, राम गोपाल विजयवर्गीय का भी नाम आता है, परमानंद चोयल का भी नाम आता है, देवकी नंदन शर्मा का भी नाम आता है कि ये लोग जो है राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स में अपनी सेवाएं दिए हैं एज अ प्रिंसिपल के रूप में। तो ये सारे नाम इंपॉर्टेंट बनते हैं राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के लिए। आगे बढ़ा जाए, मेयो कॉलेज ऑफ आर्ट्स जो अभी लेटेस्ट में थोड़ा सा चर्चित मुद्दा रहा। आप जानते हैं उत्तर प्रदेश सरकार इसी Mayo college of arts and craft के लिए थोड़ा सा प्रतिबंध लगाने के लिए सोच रही है कि यहाँ का जो अब यूपी में टीजीटी की भर्ती में जो आर्ट की योग्यता में इस कॉलेज का सर्टिफिकेट मांगा जाता है वो अब बंद किया जाए, क्योंकि पड़ोसी मुल्क है, अब मुल्क से कौन करके आएगा यहाँ, फिर उसे उत्तर प्रदेश में क्यों नौकरी दी जाए। इस सारे तथ्यों के साथ लोग तर्क दे रहे हैं। अच्छी बात भी है, सरकार अपनी नीति बनाती है, अपने हिसाब से बनाती है। फिलहाल इस कॉलेज के बारे में देखें तो अठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना होती है। प्रथम प्राचार्य जो बनते हैं जॉन लॉकवुड किपलिंग, तो किपलिंग साहब इसके पहले प्राचार्य बनते हैं और दूसरे प्राचार्य जो बन जाते हैं वो समरेंद्रनाथ गुप्त साहब हैं। समरेंद्रनाथ गुप्त साहब हैं, वो सेकंड लेवल पे प्राचार्य बनते हैं। ये आपका कॉलेज है मित्रों, कॉलेज का गेट वेट देख सकते हैं, Mayo college of arts and craft Lahore वाला है। बिल्कुल चार बाग की तरह दिखाई देता है, जैसे लखनऊ में चार बाग वाला है ना, ऐसे ऊंची ऊंची इमारतें, ऊंचे ऊंचे गुम्बद ऐसे यहाँ चार बाग में भी आपको देखने को मिलते हैं। अगर इसमें शिक्षक की बात करें कि मेयो कॉलेज ऑफ आर्ट्स में अपनी अपनी शिक्षाएं किसने दी हैं, तो शिक्षक में भावेश चंद्र सान्याल का नाम आता है। उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ छत्तीस तक यहाँ पे वो टीचर रहे। बीसी सान्याल द्वारा स्थापित एक कॉलेज आता है जिसे Lahore school of fine arts कहा जाता है मित्रों। तो Lahore school of fine arts की स्थापना भावेश चंद्र सान्याल करते हैं। कहाँ करते हैं? लाहौर में करते हैं। वर्तमान नाम क्या होता है? सान्याल स्टूडियो हो जाता है उसी का नाम। किसका? जो इन्होंने स्थापना की थी जो इन्होंने Lahore school of fine arts की स्थापना की थी, उसका नाम सान्याल स्टूडियो हो जाता है। सान्याल के शिष्यों की बात करें तो वीसी सान्याल के शिष्यों में कृष्ण खन्ना का नाम आएगा प्रमुखता के साथ, धनराज भगत का नाम आएगा, धनराज भगत के भी कलागुरु वही भावेश चंद्र सान्याल रहे हैं और अमरनाथ सहगल के भी कलागुरु भावेश चंद्र सान्याल ही रहे हैं। वर्तमान नाम क्या होता है मित्रों मेयो कॉलेज ऑफ आर्ट्स का? तो national college of arts Lahore इसे वर्तमान में देखा जा रहा है, इस नाम से पुकारा जा रहा है। तो national college of arts Lahore अब जो है मेयो कॉलेज ऑफ आर्ट्स का नाम हो चुका है, याद रखिएगा। आगे बढ़ें, आगे एक महत्वपूर्ण नाम आता है शांति निकेतन वाला। अक्सर क्वेश्चंस परीक्षा में पूछा ही जाता है, Shanti Niketan institute of fine arts, Vishwa Bharati विश्वविद्यालय, पश्चिम बंगाल। इतना सारा नाम दिया गया, कई बार सन पूछे जाते हैं कि इस सन में क्या जुड़ा है, तो ये बहुत ज़रूरी होता है। स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ एक में इसकी स्थापना हो जाती है। संस्थापक कौन होते हैं? देवेंद्र नाथ ठाकुर होते हैं, वीरभूमि पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं, ठाकुरवाड़ी के ठाकुर रहे हैं और ये रविंद्र बाबा के क्या रहे हैं? पिताजी रहे, देवेंद्र नाथ ठाकुर। शांति निकेतन में कला भवन की स्थापना किसने की? तो आप जानते हैं मित्रों, शांति निकेतन, यह आपका है शांति निकेतन, देख लो, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। तो यह है Shanti Niketan institute of fine arts and विश्वविद्यालय। मित्रों ये शब्द खूब पूछा जाता है, शांति निकेतन कला भवन के संस्थापक कौन रहे? तो कला भवन उन्नीस सौ उन्नीस में अस्तित्व में आता है और रविंद्र बाबा के द्वारा स्थापित किया जाता है, तो बाबा रविन्द्रनाथ टैगोर का नाम लगाइएगा। शांति निकेतन में कला भवन जो बना था उसके अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? तो पहले अध्यक्ष उसके नंदलाल बोस साहब बनते हैं, याद रखिएगा। और विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना कब होती है वहाँ पे? तो विश्व भारती विश्वविद्यालय ये सन खूब पूछा जाता है, वन नाइन टू वन में होती है, उन्नीस सौ इक्कीस में होती है। और एक पॉइंट ये भी दिया गया कि नंदन संग्रहालय कहाँ है, तो नंदन संग्रहालय भी आपके इसी विश्वविद्यालय में स्थित है, यानी विश्व भारती विश्वविद्यालय में ही नंदन संग्रहालय है। तो वीरभूमि में भी आपको नंदन संग्रहालय देखने को मिल जाएगा। वीरभूमि जिला है, याद रखिएगा, ठीक है, जिला। तो ये बात आपके शांति निकेतन की हो गई। शांति निकेतन वही विश्व भारती विश्वविद्यालय वाला, ठीक है। आगे बढ़ें, college of fine arts Lucknow की बात कर लेते हैं। लखनऊ जो नवाबों की नगरी है, आप जानते हैं कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स की स्थापना उन्नीस सौ ग्यारह में होती है और प्राचीन नाम क्या होता है? School of designs, school of designs Lucknow के नाम से जानी जाती है। ये आपका है कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स, देख लो अच्छे से पहले। फिर प्रथम प्राचार्य की बात कर लेंगे। इसके पहले प्राचार्य कौन बनते हैं मित्रों? तो पहले प्राचार्य बनते हैं नैथेनियल हार्ड। क्या बनते हैं? नैथेनियल हार्ड इसके पहले प्राचार्य बनते हैं। दूसरे नंबर पे 1925 में अपनी सेवाएं देने आते हैं असित कुमार हालदार साहब। तो ये पहले भारतीय प्रिंसिपल होने का गौरव भी प्राप्त कर लेते हैं असित कुमार हालदार साहब। कुछ अन्य प्राचार्यों की बात कर लें तो जैसे सुधीर रंजन खास्तगीर साहब भी अपनी सेवाएं यहाँ दिए हैं। तो सुधीर रंजन खास्तगीर कब रहे? उन्नीस सौ छप्पन में रहे। रणवीर सिंह बिष्ट कब रहे? उन्नीस सौ उनसठ में रहे। एल एम सेन साहब भी अपनी सेवाएं दिए हैं। श्रीराम वैश्य भी अपनी सेवाएं दिए हैं। श्रीधर महापात्रा भी अपनी सेवाएं दिए हैं। जी एम महिवासी भी यहाँ प्रिंसिपल रह चुके हैं। और एच एस मेट की अगर बात करते हैं तो ये भी लखनऊ कॉलेज के प्रिंसिपल रह चुके हैं। और विश्वनाथ मुखर्जी के साथ ललित मोहन सेन का भी नाम लखनऊ कला महाविद्यालय के लिए जुड़ता है।
नाम याद रखिएगा मित्रों, ये लोग जो है एज अ प्रिंसिपल के रूप में कार्य किए हैं Lucknow college of fine arts, वही जो 1911 में अस्तित्व में आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे Sharda Charan Ukil school of fine arts की बात करते हैं तो ये नई दिल्ली में है। शारदा चरण उकील वाला स्थापना 1926 में होती है और संस्थापक शारदा चरण उकील ही होते हैं। तो Sharda Ukil school of arts जो है वो नई दिल्ली में है और संस्थापक कौन होते हैं तो शारदा चरण उकील ही होते हैं। ये बात समझ में आई। आगे बढ़ेंगे, वनस्थली विद्यापीठ की बात होती है तो वनस्थली विद्यापीठ कला भवन या कला विभाग कहाँ पे है? राजस्थान में है। इसकी स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ उनतालीस में होती है। चित्रकला विभाग के संस्थापक कौन होते हैं? तो वो देवकी नंदन शर्मा जी इसके संस्थापक होते हैं वनस्थली विद्यापीठ में चित्रकला विभाग के। स्कूल दिखा दें तो वनस्थली विद्यापीठ आप देख सकते हैं, राजस्थान वाला है मित्रों। ये है आपका कॉलेज, दिखाई दे रहा कॉलेज कितना बढ़िया है। आगे बात करें मित्रों तो ये प्रसिद्धि किस रूप में पाए हुए है तो म्यूरल पेंटिंग के लिए जानी जाती है, जयपुरी तकनीकी के लिए जानी जाती है और उसके साथ इटालियन पद्धति के लिए भी आपकी वनस्थली विद्यापीठ कला भवन राजस्थान खूब फेमस है। संबंधित कलाकार की अगर बात करते हैं मित्रों तो कलाकारों में विनोद बिहारी मुखर्जी का भी नाम आता है। किसका नाम आता है? विनोद बिहारी मुखर्जी का भी नाम आ जाता है आपके वनस्थली विद्यापीठ राजस्थान से। और एन एस बेंद्रे का नाम आएगा, नारायण श्रीधर बेंद्रे भी यहीं से हैं, शैलेंद्र डे का भी संबंध इससे रहा है, शांति देवे के जो है संबंध यहाँ से रहा है, ज्योति भट्ट का भी रहा है, के वी हरिदासन का भी रहा है, are we Bhaskaran का भी रहा है और के एम का भी रहा है। के एम के साथ आदि मूलम का भी संबंध आपके वनस्थली विद्यापीठ से रहा है जो राजस्थान वाली है, और विकास भट्टाचार्य का भी नाम यहीं से जुड़ता है। तो वनस्थली विद्यापीठ से ये लोग संबंध रहे हैं। वही वनस्थली विद्यापीठ जो उन्नीस सौ उनतालीस में अस्तित्व में आती है, वन नाइन थ्री नाइन में आती है और चित्रकला विभाग के संस्थापक देवकी नंदन शर्मा होते हैं। ये बात समझ में आ गई है तो अब आगे चलेंगे और आगे कॉलेज ऑफ आर्ट्स की बात करेंगे, जो कॉलेज ऑफ आर्ट्स आपका नई दिल्ली वाला है मित्रों, आप देखते होंगे इसकी स्थापना पूछ ली जाती है। तो कॉलेज ऑफ आर्ट्स उन्नीस सौ बयालीस में अस्तित्व में आता है और यहाँ पे जो संचालित कोर्स चल रहे हैं उसमें बैचलर ऑफ फाइन आर्ट यानी बी एफ ए चलता है और एम एफ ए चलता है, मास्टर ऑफ फाइन आर्ट चलता है। और शिक्षक विषय की अगर बात करते हैं मित्रों तो यहाँ पे चित्रकला और मूर्तिकला का काम ज़्यादा होता है। तो चित्रकला और मूर्तिकला का काम ज़्यादा होता है। और कॉलेज ऑफ आर्ट्स के जो छात्र रहे हैं मित्रों वो कॉलेज ऑफ आर्ट्स नई दिल्ली से पढ़े हैं, उसमें मीरा मुखर्जी का नाम आएगा, रमेश्वर बोटा का नाम आएगा, एरन बोधवन का नाम आएगा और धीरज चौधरी का नाम प्रमुखता के साथ लिया जाता है। तो ये सब नाम कॉलेज ऑफ आर्ट्स से जुड़े रहे। अब थोड़ा आगे बढ़ें, फैकल्टी ऑफ फाइन आर्ट्स की बात कर लें। कई जगह एम एस विश्वविद्यालय आप देखते होंगे तो ये वडोदरा में आपके पाया जाता है, यानी गुजरात वाला है, इसे भी देख लेते हैं। बहुत सारे कलाकार यहाँ से भी पढ़ के आए हैं। तो एम एस विश्वविद्यालय वडोदरा या faculty of fine arts Vadodara, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचास में होती है। अभी एक कॉलेज आपने देखा था जो 1850 में स्थापित हुआ था, उस कॉलेज को आपने क्या नाम दिया था? तो उस कॉलेज को आपने कहा था कि वो चेन्नई में स्थित है और चेन्नई का government school of arts crafts Madras college है। तो उसके 100 साल बाद ये कॉलेज आया है बड़ौदा वाला। ठीक है, संचालित कोर्स कौन है? B F M F A है।
जैसे उदाहरणार्थ में आप देखेंगे तो चित्रकला, मूर्तिकला, सौंदर्य शास्त्र, ग्राफिक कला, कमर्शियल आर्ट, कला इतिहास, museology, photography, lithography, woodcut ceremony, intaglio, press printing, ये सब कुछ आपको यहाँ सिखाने को मिल जाता है। इस पर ज्ञान आपको देखने को मिलता है। ठीक है, तो सब कुछ यहाँ देखने को मिल जाएगा। म्यूजियोलॉजी भी पढ़ाया जाता है, कला इतिहास भी पढ़ाया जाता है। तो ये सब कुछ अगर आपको देखना है तो फिर आपको कहाँ जाना पड़ेगा मित्रों? आपको जाना पड़ेगा faculty of fine art M S विश्वविद्यालय बड़ौदा। अब इसके कुछ खास खास प्राचार्य हैं। इधर बिल्डिंग आप देख लीजिए, ये आपका बिल्डिंग दिखाई दे रहा है मित्रों, ऊंचा सा बढ़िया सा एक बिल्डिंग दिखाई दे रहा है जो फैकल्टी ऑफ फाइन आर्ट्स के नाम से जाना जाता है। कई बार एम एस विश्वविद्यालय के नाम से लोग पुकारते हैं। तो ये कॉलेज है और कॉलेज में जो प्राचार्य रहे मित्रों उसमें शंखो चौधरी का नाम आएगा, शंखो चौधरी का नाम आएगा। शंखो चौधरी के बाद किसका नाम लिया जाएगा? शंखो चौधरी के बाद आप कहेंगे एन एस वेंद्रे का नाम आएगा, के जी सुब्रमण्यम का नाम आएगा, गुलाम मोहम्मद शेख का नाम जुड़ेगा और जयराम पटेल ने भी अपनी सेवाएं दी हैं बड़ौदा में। तो सही जवाब आप लोग मान लो अगर लगाना होता तो पूछा जाता कि faculty of fine arts Vadodara की स्थापना में किसका सहयोग रहा, या आपसे ये पूछ लेता फाइन आर्ट्स बड़ौदा के प्रिंसिपल कौन नहीं रहा, उसमें ऑप्शंस में नाम देता, उसमें से आपको चुनना होता। तो ये सब नाम याद रखना। गुलाम मोहम्मद शेख हैं, के जी सुब्रमण्यम है, जयराम पटेल हैं और एन एस वेंद्रे का नाम दिया गया, साथ में शंखो चौधरी का भी नाम याद रखिएगा faculty of fine arts Vadodara के प्रिंसिपल के रूप में। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे। आगे एक कॉलेज आएगा, college of fine arts Karnataka. ये चित्रकला परिषद बेंगलुरु वाला है मित्रों, याद रखिएगा। ठीक है, चित्रकला परिषद की स्थापना उन्नीस सौ साठ में होती है। कला विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हो जाती है और कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स की स्थापना कब होती है तो उन्नीस सौ तिरासी में इसमें कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स बन जाता है। तो कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स आपका इसी टाइम पीरियड में आ जाता है। आगे बढ़े मित्रों तो आगे कुछ और आएगा। आगे आएगा government college of arts Chandigarh वाला। तो गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ चंडीगढ़ की बात होती है मित्रों तो चंडीगढ़ में ये स्थित है, आप ये जानते हैं। उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना हो जाती है। अच्छा, कला महाविद्यालय की स्थापना चंडीगढ़ में पहले अठारह सौ पचहत्तर में होती है और प्राचार्य इसके बनते हैं S L Parashar. S L Parashar साहब का जो है नाम इसमें प्राचार्य के रूप में जुड़ता है। और आगे देखें तो आगे आएगा उप प्राचार्य कौन रहा, तो उप प्राचार्य आपके सतीश चंद्र गुजराल साहब रहे। कौन रहे? सतीश चंद्र गुजराल साहब रहे उप प्राचार्य। उप प्राचार्य कौन रहे? सतीश चंद्र गुजराल साहब रहे। और इसका संरक्षक कौन रहा मित्रों? तो जॉन लॉकवुड किपलिंग। लॉकवुड किपलिंग ने जो है अपना संरक्षण दिया है, तब जाके ये कॉलेज अपना आगे बढ़ पाया है, government college of art Chandigarh. तो ये नाम भी आपको याद रखना होगा। अब एक विश्वविद्यालय और चलता है, रविंद्र भारती विश्वविद्यालय। आप जानते हैं रविंद्र भारती विश्वविद्यालय सन उन्नीस सौ सत्ताईस के आसपास जो है अस्तित्व में आता है। और संस्थापक की बात होती है तो सोवन सोम, सोवन सोम का नाम संस्थापक के रूप में यहाँ लिया जाता है। और विश्वविद्यालय में दृश्य कला संकाय की स्थापना कब होती है? तो दृश्य कला जो आता है मित्रों वो उन्नीस सौ बहत्तर में आता है। कब आता है? उन्नीस सौ बहत्तर में आ जाता है। सत्ताईस में स्थापित होता है, बहत्तर में यहाँ पे दृश्य कला संकाय भी स्थापित हो जाता है। किसमें? रविंद्र भारती विश्वविद्यालय में। कई बार यही पूछा गया रविंद्र भारती विश्वविद्यालय किस राज्य में है? कोलकाता बनता है, याद रखिएगा। और आगे बढ़े मित्रों तो अपना प्रयागराज का दृश्य आएगा, दृश्य कला विभाग प्रयागराज वाला। इसमें एक नाम खूब पूछा जाता है, दृश्य कला प्रयागराज वाला। स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बयालीस में हुई। संस्थापक कौन रहे? क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार का नाम कम से कम दो से तीन बार आपकी परीक्षा में छप चुका है, तो नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार साहब के कुछ शिष्य रहे हैं, खास खास शिष्य रहे हैं, जैसे रामचंद्र शुक्ल का नाम आता है, तो रामचंद्र शुक्ल के कलागुरु कौन रहे? क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार जी रहे। श्याम बिहारी अग्रवाल का नाम प्रमुखता के साथ लिया जाता है क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार के प्रमुख शिष्यों में, तो ये नाम आप याद रखिएगा मित्रों। ये दृश्य कला की जो स्थापना है ये बार बार पूछा जाता है, तो क्षितीन्द्र बाबू के द्वारा उन्नीस सौ बयालीस में स्थापित किया जाता है आपके प्रयाग विश्वविद्यालय में ही। अगला नाम देखेंगे मित्रों बी एच यू का, जहां आपका भारत कला भवन है। आप जानते हैं भारत कला भवन के नाम से तो फेमस ही है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की बात करते हैं, स्थापना उन्नीस सौ सोलह में होती है। कब होती है? वन नाइन वन सिक्स में होती है। संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय जी होते हैं। विद्यालय की अगर बात करते हैं तो विद्यालय का ये दृश्य देख लो पहले, दिनकर कौशिक ने परमानंद एक्रेलिक कैनवास पे बनाया है ये विद्यालय का दृश्य। ये अच्छी रचना है, देख सकते हैं बढ़िया से। किसकी है? दिनकर कौशिक की है। अब इसमें बात कर लेते हैं विद्यालय में भारत कला भवन की स्थापना। तो भारत कला भवन जो आता है मित्रों वो कौन से सन में आता है? उन्नीस सौ बीस में अस्तित्व में आ जाता है। कहाँ पर? आपके बी एच यू वाले प्रांगण में। संस्थापक कौन होते हैं भारत कला भवन के? तो रायकृष्ण दास जी होते हैं। ये भी कम से कम हमें लग रहा है एक से दो बार आपकी परीक्षा में छप चुका है, तो डाटा इंपॉर्टेंट है, याद रखने का प्रयास करिएगा मित्रों। एक क्लास हो और क्लास में पाँच से सात नंबर आपके पक्के हो जाएं तो हल्की बात नहीं है, बड़ी बात है। तो उस क्लास को थोड़ा सीरियस देखने का प्रयास करिएगा, ठीक है। फैकल्टी ऑफ विजुअल आर्ट्स का जो विश्वविद्यालय में स्थापना होता है वो कब होता है? तो विजुअल आर्ट्स उन्नीस सौ पचास के दशक में आ पाता है। कॉलेज कब अस्तित्व में आता है? उन्नीस सौ सोलह में आता है, ये आप जानते हैं, ठीक है। कौन करता है? मदन मोहन मालवीय। लेकिन जो विजुअल आर्ट्स आता है वो कब आता है? उन्नीस सौ पचास के दशक में आ पाता है। विश्वविद्यालय से संबंधित चित्रकार और मूर्तिकार की अगर बात करते हैं मित्रों, तो चित्रकारों में ये नाम जरूर पूछा जाएगा। जे एम अहिवासी का यानी जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी का नाम आएगा, के एस कुलकर्णी का नाम आएगा, बलबीर सिंह भट्ट का नाम आएगा और बालादत्त पांडे का भी नाम आपके बी एच यू से ही जुड़ा हुआ है। तो ये सब नाम इंपॉर्टेंट है मित्रों आपके बी एच यू के लिए भी। और इस टाइप से आज की इस क्लास में हम लोगों ने बी एच यू भी देखा जो उन्नीस सौ सोलह में अस्तित्व में आता है, हमने रविंद्र भारती विश्वविद्यालय भी देखा जो उन्नीस सौ सत्ताईस में अस्तित्व में आता है, हमने दृश्य कला विभाग जो आपका इलाहाबाद वाले में आता है उन्नीस सौ बयालीस में उसे भी देखा जिसे क्षितेंद्र बाबू के द्वारा स्थापित किया गया। हमने शांति निकेतन भी देखा जिसकी स्थापना उन्नीस सौ एक में होती है। हमने ये भी देखा कि विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ इक्कीस में होती है शांति निकेतन में ही, उसे भी पढ़ा है। उसके साथ हमने ये भी देखा कि शारदाचरण वकील का कॉलेज आता है उन्नीस सौ छब्बीस में और शारदाचरण वकील ही उसे एस्टेब्लिश करते हैं दिल्ली में।
ये भी हमने पढ़ा। कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स के प्राचार्यों की हमने बात की तो नेथन हार्ड पहले और दूसरे नंबर पे असित कुमार हालदार साहब का नाम हमने देखा। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण नाम थे जिन्हें पढ़ने का प्रयास किया। राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स भी आपने देखा है, देखा है ना, जहाँ हिरणमय राय चौधरी का नाम आया था, कुशल कुमार का नाम आया था, रामगोपाल विजयवर्गीय का नाम आया था, परमानंद चोयल का नाम आया था, तो ये भी आपने देखा। और सबसे पुराना कॉलेज जो आपका है government school of arts and craft Madras Chennai वाला भी आपने देखा, जिसकी स्थापना 1850 के आसपास होती है और अलेक्जेंडर हंटर साहब स्थापित करते हैं। तो ये सारे नाम आपने देखे उसी कॉलेज में जहां पर डीपी राय चौधरी ने उन्नीस सौ उनतीस में अपनी सेवाएं दी और कम से कम एक से दो बार आपकी परीक्षा में डीपी राय चौधरी साहब पूछे जा चुके। ये कॉलेज के दृश्य में केवल पूछे जा चुके, अन्य तो बहुत इंपॉर्टेंट चित्रकार हैं वो। चित्रकार कहने का मतलब है मूर्तिकार हैं भैया, हैं वो चित्रकार भी, मूर्तिकार भी, बहुत सारे कलाकार हैं वो, लेकिन सबसे प्रमुखता के साथ वो मूर्तिकला के लिए जाने जाते हैं। तो ये सब नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है। तो हमें उम्मीद है कि ये क्लास आपको समझ में आई होगी। इस क्लास से अगर थोड़ा बहुत सीखने को मिला हो मित्रों तो एक बार वीडियो लाइक कर देना और अपने इष्ट मित्र के बीच शेयर कर देना, जिससे वो लोग भी लाभान्वित हो पाएँ। एक क्लास चार पाँच नंबर अगर आपको दे रही है तो बहुत बड़ी बात है मित्रों। पूछा जाएगा तो पक्का दो से तीन नंबर तो आ ही जाएगा, दो से तीन नंबर तो पक्का है, उसमें कोई इफोबट नहीं आता है। आप देखना, कोई टेस्ट पेपर लगाना, प्रैक्टिस पेपर लगाना, क्वेश्चंस यहाँ से जरूर देखने को मिलते हैं, कभी कलाकार के रूप में, कभी कॉलेज के रूप में, कभी कॉलेज की स्थापना के रूप में। तो देखना इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए आपको पढ़ाना भी इंपॉर्टेंट हो गया। तो हमें उम्मीद है समझ में आई होगी बातें। मिलते हैं में, तब तक के लिए दिल से सल्यूट, जय हिंद।